जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, चाइना इंडियन ओशन में अपना कदम जमाने के लिए काफी बेचैन है और ये बेचैनी आज से नहीं बल्कि 2008 से है, जब से चाइना द्वारा इंडियन ओशन में पहली बार इन मकसदों को पूरा करने के लिए अपने नेवी के जहाजों को एंटी पायरेसी पेट्रोलिंग के लिए भेजा गया था। पर एक तरफ चाइना का इन सपनों को जहाँ पे भारत द्वारा चुनौती दिया जा रहा है, तो वहीं पे अब भारत चाइना के ही चालों को चाइना के खिलाफ मजबूती के साथ चल रहा है। हाल ही में आप लोग सुने होंगे कि भारत द्वारा Vietnam के साथ South China Sea के अंदर एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज किया जा रहा है और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरीके से India South China Sea के अंदर ही चाइना को घेर सकता है और खाली घेर नहीं बल्कि चाइना को मात भी दे सकता है। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, 21 तारीख के दिन India और Vietnam के प्राइम मिनिस्टर के बीच में एक virtual summit हुआ, जिसमें दोनों देशों के द्वारा इस महामारी के सिचुएशन के अंदर किस तरीके से अपने अपने देश को सुरक्षित रखा जाए उसके ऊपर तो चर्चा हुआ ही, साथ में Indo-Pacific region के शांति और स्थिरता को लेकर भी चर्चा किया गया। एक तरफ जहां पे चाइना द्वारा Indo-Pacific region में हाल ही के कुछ महीनों में एग्रेशन और अपने एक्सपेंशनिज्म के नीति को आगे बढ़ाया गया, तो वहीं पे भारत और Vietnam के प्राइम मिनिस्टर के बीच में इस वार्तालाप को काफी ज्यादा महत्व दिया जा रहा है। इवन इस virtual summit के बाद दोनों देशों के नेवी South China Sea के अंदर एक एक्सरसाइज में भी लिप्त हुआ, जिसके बाद चाइना का तिलमिलाहट और काफी गुना बढ़ गया। दोस्तों, 2016 में ही India और Vietnam के बीच में comprehensive defence partnership का समझौता हो चुका था और तब से ही संभावनाएं लगाया जा रहा है कि भारत Vietnam को BrahMos मिसाइलों का सप्लाई करेगा। दोस्तों, यहाँ पे ये BrahMos मिसाइल ऐसा एक हथियार है जो disputed South China Sea में balance of power को शिफ्ट कर सकता है। दोस्तों, खाली Vietnam नहीं बल्कि South China Sea में Indonesia, Thailand, Singapore, Philippines जैसे देशों के द्वारा ramjet medium range cruiser missile BrahMos को खरीदने के इंटरेस्ट दिखाया जा चुका है, जो दुनिया के सबसे तेज गति supersonic missile के नाम से भी परिचित है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि BrahMos मिसाइलों को इन देशों के द्वारा खरीदने का इंटरेस्ट इसलिए भी दिखाया जा रहा है क्योंकि ये खतरनाक होने के साथ साथ मल्टी प्लेटफॉर्म है। मतलब इन मिसाइलों को किसी भी प्लेटफॉर्म से इस्तेमाल किया जा सकता है, चाहे वो सबमरीन हो, जहाज हो, एयरक्राफ्ट हो या फिर लैंड बेस्ड लॉन्चर हो। Russia और भारत द्वारा ज्वाइंटली बनाया हुआ BrahMos मिसाइल का रफ्तार करीबन Mach 2.8 है और ये परमाणु और conventional दोनों तरीके का हथियारों को लेकर 300 किलोमीटर दूर तक अपने टारगेट को निशाना बना सकता है और इसका इस रफ्तार के वजह से चाइना के कोई भी इंटरसेप्टर इसे डिटेक्ट या काउंटर नहीं कर सकता। जबकि दूसरे तरफ दोस्तों, इन मिसाइलों के पास इतना खासियत है कि ये दुश्मन के जहाज के अलावा एयरक्राफ्ट कैरियर जैसे भी बड़े हथियारों को एक ही बार में तबाह कर सकता है। पर दोस्तों, अभी तक के रिपोर्ट के मुताबिक कभी भी भारत द्वारा डायरेक्टली ये नहीं कहा गया है कि भारत इन मिसाइलों को कब तक Vietnam को देगा, या ये भी नहीं कहा गया है कि भारत इन मिसाइलों को Vietnam को देगा या नहीं देगा। पर दोस्तों, जब भी इन मिसाइलों को लेकर Vietnam के साथ चर्चा होता है तब भी चाइना के तरफ से चाइनीज न्यूज़पेपरों द्वारा धमकी भरा लेख पब्लिश किया जाता है। इवन इससे पहले जब Vietnam और भारत के बीच में BrahMos मिसाइलों को लेकर चर्चा हुआ था, तब चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के माउथपीस ग्लोबल टाइम्स के तरफ से एक लेख लिखते हुए इसे भारत द्वारा रेड लाइन क्रॉस करने का दर्जा भी दिया गया था।
इवन चाइना के तरफ़ से भारत को ऐसे ही धमकी भरे लेख में यह भी कहा गया है कि भारत disputed South China Sea क्षेत्र में अपना हस्तक्षेप ना करे। 2018 में भी ग्लोबल टाइम्स के द्वारा ऐसे ही लेख को पब्लिश करते हुए बताया गया था कि भारत और Vietnam के बीच में जो नेवल एक्सरसाइज हो रहा है, ये असल में भारत का ऐसा एक मंसूबा है, जिसके तहत भारत इंडियन ओशन से लेकर वेस्ट पैसिफिक तक अपने सैन्य चौकी को निर्माण करने का प्रयास कर रहा है। इवन उनके तरफ़ से यह भी कहा गया है कि इंडियन पायलटों के द्वारा Vietnam के पायलटों को सुखोई थर्टी एम को फ्लाई करने के लिए ट्रेन किया जा रहा है ताकि Vietnam भी अपने सुखोई थर्टी एम में BrahMos जैसे मिसाइलों का इस्तेमाल कर पाए। पर 2016 हो या 2018 हो, जो भी घटना घटा है वो 2020 के घटनाओं की तुलना में काफ़ी अलग है। 2020 में जहाँ पे चाइना द्वारा हिमाकत करते हुए हिमालयन बॉर्डर में भारत के क्षेत्र के अंदर घुसपैठ करने का प्रयास किया गया तो वहीं पे भारत द्वारा अब चाइना के हर एक हरकतों को खाली बॉर्डर में नहीं, बल्कि डिप्लोमेटिकली और पॉलिटिकली भी चैलेंज किया जा रहा है। और ऐसे में अंदाज़ा अब यह भी लगाया जा रहा है कि भारत अब हर तरीके के वादे को पार करते हुए Vietnam को BrahMos जैसे मिसाइलों को सेल करने की तरफ़ आगे बढ़ेगा। इवन दोस्तों, BrahMos खाली भारत द्वारा एक्सपोर्ट करने के लिए नहीं, बल्कि हिमालयन टेंशन के बीच में भारत द्वारा हिमालयन रीजन में डिप्लॉय भी किया गया था। चाहे वो सुखोई थर्टी एमकेआई के साथ डिप्लॉय करना हो या लैंड बेस्ड वर्जन का डिप्लॉयमेंट हो। इवन BrahMos के वर्जन थ्री या ब्लॉक थ्री मिसाइलों को लेकर यह भी कहा जाता है कि ये स्पेशली चाइना सेंट्रिक है और इन मिसाइलों के अपग्रेडेड वर्जन, खास करके ब्लॉक थ्री वर्जन, आसानी से पहाड़ के ऊंचाइयों को क्रॉस करते हुए स्टीप डाइव के साथ वर्टिकली किसी भी मिलिट्री ठिकानों को ध्वस्त कर सकता है। और दोस्तों, चाइना के साथ टेंशन के दरमियान भारत द्वारा BrahMos मिसाइल के कई सारे परीक्षण भी किया गया और कई सारे नए नए खुलासे भी किया गया है। अक्टूबर में डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ़ से BrahMos मिसाइलों के परीक्षण को लेकर खुलासा किया गया कि इन मिसाइलों को India के नेवी के डिस्ट्रॉयर द्वारा फायर किया गया, जबकि दिसंबर में ऐसे ही एक खुलासे में कहा गया कि परीक्षण के दरमियान मिसाइलों के द्वारा पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ डीकम्युनिकेशन फैसिलिटीज़ को ध्वस्त किया गया। और दोस्तों, ये जो प्रिसिशन है, इसे ही चाइना के लिए सबसे बड़ा खतरा माना जाता है। BrahMos मिसाइल के सेल अगर South China Sea में स्थित किसी भी देश को किया जाता है तो ये बैलेंस ऑफ़ पावर को पूरा पूरी उस देश की तरफ़ शिफ्ट कर देगा। इवन South China Sea के अंदर चाइना का दबदबा फैलाने का जो असल कारण है, वो भी खतरे में आ जाएगा। दोस्तों, चाइना अपने ट्रेड और इकोनॉमी के लिए काफ़ी हद तक South China Sea के ऊपर डिपेंडेंट है और इसीलिए चाइना नहीं चाहता है कि इस क्षेत्र के ऊपर किसी और देश का दबदबा बढ़े। South China Sea के अंदर से चाइना का करीबन चालीस प्रतिशत ट्रेड पास होता है, जिसका वैल्यू करीबन 4.6 ट्रिलियन डॉलर है। जबकि इसके अलावा चाइना के टोटल एनर्जी इंपोर्ट के 80 प्रतिशत South China Sea region से ही होता है और इसी वजह से चाइना द्वारा South China Sea के 90 प्रतिशत एरिया के ऊपर अपना दावा ठोका जा रहा है, जो असल में Vietnam, Philippine, Malaysia, Brunei, Indonesia और ताइवान का क्षेत्र है। दोस्तों, इसके अलावा चाइना Vietnam को BrahMos मिसाइल को बेचने को लेकर इसीलिए भी चिंतित है क्योंकि Vietnam के साथ चाइना का कई लंबा बॉर्डर है। आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि 2019 में भारत द्वारा BrahMos मिसाइल के एक्सटेंडेड रेंज वर्जन का भी परीक्षण किया गया, जबकि भारत और Russia की तरफ़ से अब ज्वाइंटली इन मिसाइलों के रेंज 800 किलोमीटर तक बढ़ाने के लिए प्रयास किया जा रहा है। इवन इन मिसाइलों के एक एक्सटेंडेड रेंज वर्जन तो 1500 किलोमीटर रेंज तक करने के लिए दोनों देशों की तरफ़ से इरादा किया जा रहा है। वहीं पे चाइना और Vietnam के बॉर्डर को देखे तो आपको पता चलेगा कि दोनों देशों के बीच में करीबन 1650 किलोमीटर के कोस्टल लाइन और 1300 किलोमीटर के लैंड बॉर्डर है। और BrahMos मिसाइल के जो आधुनिक वर्जन है वो वर्टिकल टेक ऑफ़ और 360 डिग्री में कहीं पे भी वार कर सकता है और इसीलिए Vietnam इन मिसाइलों को कहीं पे भी प्लेस करके चाइना के ऊपर दाग सकता है। इवन दोस्तों, India द्वारा जो 1500 किलोमीटर रेंज का BrahMos मिसाइल बनाने का बात कहा जा रहा है, उसे अगर Vietnam को बेचा जाता है तो Vietnam इसका इस्तेमाल करते हुए चाइना के शेंगजेन, ग्वांगझू, चेंगडू, चोंगकिंग, डोंगुंग और वुहान जैसे शहरों को निशाना बना सकता है। इवन आपके जानकारी के लिए बता दूं कि Vietnam के नॉर्थ में स्थित मिलिट्री डिस्ट्रिक्ट से चाइना के शंघाई शहर का डिस्टेंस सिर्फ 1900 किलोमीटर है और Vietnam के बॉर्डर से बीजिंग और तंजिंग जैसे शहर सिर्फ 2300 किलोमीटर के डिस्टेंस में है। इवन दोस्तों, चाइना का डर तो तब भी बढ़ गया था जब भारत द्वारा 500 मिलियन डॉलर के एक लाइन ऑफ क्रेडिट Vietnam को देने का बात कहा गया था, जिसका इस्तेमाल Vietnam BrahMos मिसाइलों को खरीदने के लिए भी कर सकता है। इनमें से 100 मिलियन डॉलर का इस्तेमाल करते हुए Vietnam द्वारा भारत से 12 हाई स्पीड पेट्रोल बोट का भी खरीदारी किया गया है, जिनमें से कुछ बोट भारत में और कुछ बोट Vietnam में बन रहा है। इवन दोस्तों, कुछ मिलिट्री एक्सपर्टों का यह भी मानना था कि दोनों देशों के प्राइम मिनिस्टर के बैठक के बाद शायद ये मिसाइल के डील को लेकर कुछ बड़ा खुलासा किया जा सकता था, लेकिन संभावित ये खुलासा इसीलिए नहीं हुआ क्योंकि भारत BrahMos मिसाइल के दबाव चाइना के ऊपर इसीलिए डाल रहा है ताकि चाइना डिसएंगेजमेंट प्रोसेस को आगे बढ़ाए। पर दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि India और Russia द्वारा ज्वाइंटली बनाया हुआ इन मिसाइलों के एक्सपोर्ट को लेकर Russia को भी अब कोई दिक्कत नहीं है। नवंबर महीने में Russia के मिशन के डिप्यूटी द्वारा भारत में ही बयान देते हुए कहा गया था कि Russia अब इन मिसाइलों को एक्सपोर्ट करने के लिए इंटरेस्टेड है और भारत के साथ एक्सपोर्ट के लिए काम कर रहा है। और दोस्तों, इसी एक्सपोर्ट में सबसे प्रमुख देश फिलीपीन को ही माना जा रहा था, पर इस महामारी की वजह से जहां पे फिलीपीन में थोड़ा आर्थिक मुश्किलें आ रहा है, इसीलिए फिलीपीन द्वारा संभावित इस मिसाइल डील के ऊपर अभी तक हस्ताक्षर नहीं किया गया है। और वहीं पे आपकी जानकारी के लिए यह भी बता दूं कि जितना डिस्प्यूट चाइना का Vietnam के साथ है, उतना ही डिस्प्यूट चाइना का फिलीपीन के साथ भी है। और ऊपर से Vietnam को भी मिसाइल बेचने पे Russia को कोई दिक्कत इसलिए भी नहीं आएगा क्योंकि भारत और चाइना Russia के लिए जितना इंपॉर्टेंट है और जितना बड़े डिफेंस एलाई है, Vietnam भी Russia के लिए लगभग उतना ही महत्वपूर्ण और बड़े डिफेंस एलाइज में शामिल होता है। Vietnam और अमेरिका के लड़ाई में जहां पे Vietnam को Russia द्वारा बड़ा समर्थन मिला था, वहीं पे Vietnam के बेड़े में इस्तेमाल होने वाला ज्यादातर हथियार भी रशियन हथियार है। इसीलिए माना यह भी जा रहा है कि Vietnam को हथियार बेचने पे Russia द्वारा कोई भी बाधा क्रिएट नहीं किया जाएगा और भारत और Vietnam एग्री होने पे ये मिसाइल का डील आसानी से हो जाएगा। दोस्तों, रशियन ओरिजिन BrahMos मिसाइल के अलावा भारत द्वारा Vietnam को टॉर्पेडो और indigenous surface to air missile बेचने के लिए भी तैयारी किया जा रहा है, जिसे लेके कई बार Vietnam की तरफ से भी पॉजिटिव जानकारी दिया गया है। Vietnam द्वारा भारत को भी Vietnam के एक पोर्ट इस्तेमाल करने के लिए छूट दिया गया है। इवन Vietnam indian navy के एक राइट को भी वहां पे इशू कर रहा है ताकि indian navy आसानी से इस पोर्ट का इस्तेमाल कर सके। दोस्तों, इस तरीके से भारत Vietnam के साथ मिलकर South China Sea में चाइना को जहां पे एक तरफ घेर सकता है, तो वहीं पे चाइना के इंडियन ओशन के मंसूबे को भी ध्वस्त कर सकता है, क्योंकि South China Sea में अगर चाइना घिर जाएगा तो चाइना इंडियन ओशन में भी आने का हिम्मत नहीं रख पाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।